हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। मेरा नाम है दिलीप और आप देख रहे हैं DS helping forever YouTube channel. दोस्तों, बहुत ही अच्छी खबर है, air force X and Y group के लिए जो है एक नई वैकेंसी निकाल दी गई है। इस वैकेंसी में फ्रेंड्स आप सभी लोग आवेदन कर सकते हैं जो लोग बारहवीं पास हैं, किसी भी राज्य से आप आते हैं, यहाँ पे आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। पूरा फुल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। इस बार जो है इस जो एयरफोर्स की वैकेंसी निकाली गई है, इसमें जो है सबका ऑल पर्सन का जो यहाँ पे Admit Card आने वाला है। यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा फ्रेंड्स, आपको जो है रिटन बेस एग्जाम पे होगा। यहाँ पे जो है हायर परसेंटेज पे नहीं होने वाली है। पूरी फुल डिटेल्स में बात करेंगे किस प्रकार से आवेदन करना है, एज क्या होनी चाहिए, एप्लीकेशन फी क्या है, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के लाल वाले बटन दबा के चैनल सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें ताकि मैं जैसे वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। फ्रेंड्स, वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले आप सबके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है अनअकैडमी की तरफ से। अगर आप फ्रेंड्स एयरफोर्स, नेवी या एनडीए किसी भी तरह की बैच के लिए आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अनअकैडमी जो है one of the best platform है। देखिए, INDRA एक नया बैच स्टार्ट होने वाला है, देख सकते हैं अनअकैडमी पे air force X and Y, जो specially X and Y group है, जिसके लिए मैं अभी ये वैकेंसी शूट कर रहा हूँ, उसकी मैं स्पेशल बात करने वाला हूँ। साथ ही साथ नेवी बैच कोर्स के लिए 2021 बैच स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया के जो टॉप एजुकेटर है, वन ऑफ द बेस्ट यहाँ पे ये बैच होने वाला है सब अब तक का। इंडिया के one of the top educator यहाँ पे आपको जो है पढ़ाएंगे अलग अलग। यहाँ पे देख सकते हैं फिजिक्स के लिए, मैथ के लिए, इंग्लिश के लिए, उसके बाद से वाई ग्रुप मैथ के लिए, रीजनिंग के लिए, जनरल नॉलेज के लिए, ये मतलब अलग अलग छः एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे। स्पेशली ये बैच जो है air force X Y group के लिए है और नेवी के लिए है। यहाँ पे जो बैच स्टार्ट हो रहा है फ्रेंड्स 12 जनवरी 2021 से चलेगा 10 अप्रैल 2021 तक। और जो मैं ये जो वैकेंसी बता रहा हूँ air force X Y group का, इसका जो एग्जाम होगा अप्रैल में ही होने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं हैं। अगर आप यहाँ पे ज्वाइन होते हैं तो आपको यहाँ पे सफलता जो है मिलने वाली है। बहुत ही बेहतरीन प्रिपरेशन आपको कराया जाएगा। अलग अलग एजुकेटर जो शिक्षक है आपको यहाँ पे तैयार कराएंगे, आपकी बैच को बेहतरीन तरीके से यहाँ पे पढ़ाई जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे इसका सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हैं तो आप इजीली जाके ले सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रखा है। और अगर आप helping10 यूज करेंगे तो आपको जो है 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा मेरे तरफ से। आपको helping10 कोड यूज करना है। और अगर आप जब भी यहाँ पे बाई करेंगे कोर्स तो आपको जो है यहाँ पे प्रोमो कोड लगाना होता है, Referral code जिसको बोलते हैं। तो helping10 यूज करके जो है आप यहाँ से खरीद सकते हैं, जहां पे आपको जो है दस परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा बैच होने वाला है। तो जो बच्चे यहां पे नेवी या air force X Y group के लिए यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हैं वो यहाँ पे INDRA बैच ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने बैच का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलिए आगे बात करते हैं जो वैकेंसी निकाली गई उसके बारे में। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है भारतीय वायुसेना जो वैकेंसी निकाली गई है, इसका जो है फुल नोटिफिकेशन मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इसको कैसे डाउनलोड करना मैं अभी आपको क्लियर कर दूंगा कहां से ये ऑफिशियली डाउनलोड होगा। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए ऑनलाइन जो स्टार्ट हो रहा है कब से हो रहा है और इसका एग्जाम कब होगा। तो बताया गया ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ पे स्टार्ट होगा बाईस जनवरी से और यहाँ पे आपका लास्ट डेट रहेगा सात फरवरी दो हज़ार इक्कीस से। और इसका जो ऑनलाइन एग्जाम होगा, जो कंप्यूटर पे एग्जाम होगा आपका रिटेन एग्जाम, वो अठारह अप्रैल से लेकर बाईस अप्रैल के बीच आपका रिटेन एग्जाम लिया जाएगा। तो जैसे ही इसका जो आवेदन प्रक्रिया शुरू होगा बाईस जनवरी को, देखिए बाईस जनवरी को जो इसका एग्जाम ऑनलाइन फॉर्म फिलअप शुरू हो जाएगा। तो मैं जो एक अलग से वीडियो ला दूंगा बाईस जनवरी को किस प्रकार से फॉर्म को फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस साथ, ताकि आपको फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लीजिए। बाईस तारीख को एक अलग से इसका वीडियो जारी होगा ऑनलाइन करने के लिए। अब देखिए यहाँ पे जो है बताया गया है बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, लेकिन आवेदन करने से पहले आपको सारा नोटिफिकेशन जानना अति आवश्यक है। एज क्या होनी चाहिए, हाइट क्या होनी चाहिए, कितना दौड़ होगा और जो रिटेन एग्जाम है, सिलेक्शन प्रोसेस है, वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैं आपको कवर करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे इसको जूम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो देखिए बताया गया है यहाँ पे ऑनलाइन स्टार्ट सबसे ऊपर में ही देख सकते हैं बाईस जनवरी दस बजे से शुरू हो जाएगा, जो कि सात फरवरी तक फॉर्म फिलअप किया जाएगा। यहाँ पे दो प्रकार की वैकेंसी है, एक्स ग्रुप और दूसरा है वाई ग्रुप। तो यहाँ पे दोनों के बारे में हम अलग अलग से डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन कौन से आपको जो है डॉक्यूमेंट्स लगेंगे फॉर्म फिलअप करते वक्त, जो कि यहाँ पे बताया गया। सबसे पहले ही दसवीं क्लास का मार्कशीट आपको अपलोड करनी है। इंटरमीडिएट या जो डिप्लोमा धारक हैं वो लोग यहाँ पे अपना मार्कशीट अपलोड करेंगे। उसके बाद से यहाँ पे पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ्स, जो कि यहाँ पे बताया गया है टेकन नॉट बिफोर दिसंबर, मतलब दिसंबर के पहले का नहीं होना चाहिए, दस से पचास के बी के बीच होना चाहिए। और साथ ही साथ light background without head gear exception for, तो देखिए ये जानकारी यहाँ पे आपको ध्यान देनी है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग मिस्टेक कर देते हैं और कुछ यहाँ पे अलग इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। फोटो जब आप ऑनलाइन करेंगे तो उस समय आपको क्या फोटो लगानी है, तो बताया गया था photograph is be taken with the candidates holding black slate in front of his chest with his name and date of birth, date of photo taken clearly written on it white chalk in capital letter. मतलब ये कि आपका जो है फोटो होना चाहिए, उस फोटो पे सपोज ये आपका फोटो है, इस फोटो पे जो है आप एक ब्लैक स्लेट पकड़े हुए हैं अपने चेस्ट के पास और यहाँ पे आपको आपका नाम लिखा होना चाहिए ब्लैक लेटर में उसके बाद से यहाँ पे कैपिटल लेटर में सॉरी, और उसके बाद से यहाँ पे किस दिन आपने फ़ोटो खिंचवाया उसका डेट मेंशन होना चाहिए। तो इसी तरह का फ़ोटो जो आपको अपलोड करनी है। उसके बाद से आपका सिग्नेचर चाहिए, देखिए यहाँ पे सिग्नेचर बताया गया है। उसके बाद से लेफ्ट थंब इंप्रेशन चाहिए। उसके बाद से पेरेंट का जो है सिग्नेचर चाहिए अगर वो बच्चा 18 साल से कम है। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। आप एप्लीकेशन फ़ी क्या है, तो एप्लीकेशन फ़ी आपको ढाई सौ रुपये रखा गया है। यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है अलग अलग कैटेगरी वाइज, यानी सबके लिए जो ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी लगेगा यहाँ पे फॉर्म फिलअप करते वक्त। ये जो है ऑनलाइन आप पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर तो चाहिए ही, आधार कार्ड भी नेसेसरी है। उसके बाद से यहाँ पे और भी जानकारी बताई गई है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। मैं जो एक अलग से वीडियो लाऊंगा किस प्रकार से फॉर्म को फिलअप करना है, सब चीज़ मैं फिलअप करके दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप, सारी जानकारी यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा। Unmarried जो है Indian Citizen आवेदन कर सकता है। यहाँ पे देखिए बताया गया है डेट ऑफ बर्थ का रेंज क्या होनी चाहिए। तो डेट ऑफ बर्थ जो बताया गया है 16 जनवरी 2001 से लेकर 29 दिसंबर 2004 के बीच अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि दोनों डेट को भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। उसके बाद से क्वालिफिकेशन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन रखा गया है। तो क्वालिफिकेशन मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूँ कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है। अगर आप यहाँ पे एक्स ग्रुप से आवेदन करना चाह रहे हैं तो आप मैथ और फिजिक्स के साथ साथ इंग्लिश अगर आप बारहवीं क्लास में पढ़ाई किए हैं तो ही आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं पचास परसेंट मार्क्स के साथ, और पचास परसेंट मार्क्स जो आपके इंग्लिश में भी होनी चाहिए। अथवा में यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप बारहवीं नहीं पढ़ के अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, तीन साल का दसवीं के बाद डिप्लोमा होता है इंजीनियरिंग किसी भी स्ट्रीम से, तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी जानकारी बताई गई है। उसके बाद से दूसरा जो ग्रुप है वाई ग्रुप के लिए आप किसी भी स्ट्रीम से, देखिए बताया गया है passed intermediate in any stream subject जो कि स्टेट बोर्ड या सेंट्रल बोर्ड से, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यानी जो स्टूडेंट वाई ग्रुप से आवेदन करना चाहता है वो किसी भी विषय में पास आउट किया है तो वाई ग्रुप से आवेदन कर सकता है। तीसरा है वहाँ पे वाई ग्रुप मेडिकल असिस्टेंट, अगर आप मेडिकल असिस्टेंट के लिए आवेदन करना चाह रहे हैं वाई ग्रुप में आता है, तो इसमें जो है आपको बारहवीं पास होनी चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के साथ, और इंग्लिश भी होना चाहिए पचास परसेंट मार्क्स के साथ। अब यहाँ पे देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप दोनों के लिए आवेदन करना चाहते हैं एक्स वाई के लिए, तो आपको जो है साइंस के साथ यानी मैथ और फिजिक्स के साथ अगर आप पास आउट हैं तो आप दोनों आवेदन कर सकते हैं एक साथ, एक्स एंड वाई ग्रुप। लेकिन अगर आप केवल आर्ट्स से ही पढ़ाई की है बारहवीं क्लास, तो आप केवल वाई के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो जो स्टूडेंट साइंस वाला है वो दोनों पोस्ट के लिए एक साथ आवेदन कर सकता है। जब आप आवेदन करेंगे तो उस समय जो है आपको चॉइस करने के लिए आएगा एक्स एंड वाई बोथ या एक्स या वाई, तो उस तरह से आएगा सिलेक्शन करते वक्त, ऑनलाइन करते वक्त। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, मैं जो है एक अलग से वीडियो ला दूंगा किस प्रकार से फॉर्म को फिलअप करनी है। सीक्वेंस ऑफ एग्जामिनेशन बताई गई है यहाँ पे कि क्या सीक्वेंस रहेगा, किस प्रकार से आपको फिलअप करने के बाद से जो है क्या क्या रिटर्न एग्जाम होगा, कब आपका मेडिकल होगा, कब आपका जो है दौड़ होगी। तो देखिए सबसे पहले आपको जो है ऑनलाइन टेस्ट देना होगा फेज़ वन में, जो कि एक्स ग्रुप या बोथ ग्रुप के लिए यहाँ पे एग्जाम होंगे, ऑनलाइन टेस्ट होंगे। ऑनलाइन का टेस्ट के लिए फ्रेंड्स आपको जो Admit Card डाउनलोड करनी है ऑफिशियली वेबसाइट से, जो कि डिटेल्स यहाँ पे बताई गई है। अब यहाँ पे बताया गया है कि कितना देर का यहाँ पे total duration of online test होगा, तो 60 मिनट का होगा आपको एक्स ग्रुप के लिए। और उसमें जो है आपको इंग्लिश, फिजिक्स और मैथ रहेंगे, टेन प्लस टू Syllabus रहेगा। और यहाँ पे देखिए वाई ग्रुप के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे बताया गया है 45 मिनट समय रहेगा, जो कि English, reasoning, general awareness, ten plus two यहाँ पे सब्जेक्ट रहेंगे। एक्चुअली यहाँ पे देखिए वाई ग्रुप में फिजिक्स केमिस्ट्री क्यों नहीं पूछ रहा है, तो देखिए बताया गया ऑलरेडी कि यहाँ पे जो है ट्रेड जो है वाई ग्रुप का जो है आर्ट्स वाला है, तो इसलिए जो यहाँ पे फिजिक्स से जो है और मैथ से जो है क्वेश्चन नहीं आएंगे। यहाँ पे इंग्लिश रहेगा, रीजनिंग रहेगा, जनरल अवेयरनेस रहेगा, जो कि 45 मिनट आपको समय मिलेंगे। अगर आप दोनों के लिए यहाँ पे आवेदन करते हैं, एक्स एंड वाई ट्रेड के लिए साइंस से पढ़ाई किए हुए हैं आप लोग, फिजिक्स और मैथ है, इंग्लिश है, तो उसमें आप दोनों के लिए आवेदन कर सकते हैं। उसमें आपको पचासी मिनट समय रहेगा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। और यहाँ पे रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस और साथ साथ फिजिक्स एंड मैथ भी आपको यहाँ पे रहेंगे। Ten plus two C B S E level आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन रहेगा। अब यहाँ बात करते हैं यहाँ पे निगेटिव मार्किंग की, तो देखिए आपको यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी है, जीरो पॉइंट टू फाइव आपको जो है काट लिए जाएंगे अगर आप रॉन्ग आंसर करते हैं, और एक आंसर के लिए आपको एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स आपको दिए जाएंगे। तो ये जो जानकारी यहाँ पे बताई गई है। अब यहाँ पे जैसे आप रिटर्न एग्जाम निकाल लेंगे तो आपको फेज़ टू के लिए बुलाया जाएगा। इसका जो Admit Card आपको मिल जाएगा आपको ईमेल के माध्यम से, और इस वेबसाइट के माध्यम से भी आपको जो इसका Admit Card अलग से मिलेगा। जब आप पहला एग्जाम कंप्लीट कर लेंगे, सिलेक्शन हो जाएगा आपका पहला। उसके बाद से जब आप दूसरे के लिए जाएंगे तो आपको क्या क्या डिटेल, डिटेल्स लेकर जानी है, ये जानकारी यहाँ पे बताई गई है कि एग्जाम के लिए आपको कौन कौन सी चीज़ें आपको लेकर जानी है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा, तो ये जानकारी यहाँ पे सारी चीज़ें बताई गई है। अब यहाँ पे देखिए जो बताया गया है दौड़ वगैरह के बारे में, तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो दूसरा यहाँ पे एग्जाम होगा फिजिकल फिटनेस टेस्ट का, वहाँ पे आपको 1.6 किलोमीटर की रनिंग करनी है साढ़े छः मिनट में, और 10 पुशअप करने हैं, 10 सिटअप्स करने हैं, द-, 20 स्क्वाट्सअप करने हैं। तो यहाँ पे जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट है पीएफटी, वो बहुत ही ईजी है, आप लोग आसानी से कर सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, अ, रिटन टेस्ट का। रिटन टेस्ट आपको अच्छे से तैयारी करनी होगी। मैं अभी आपको बताऊंगा कि ये जो है आपको कहाँ से डाउनलोड करनी है, और काफ़ी बच्चे ये भी बोलेंगे कि ये फेक है, बिल्कुल नहीं, ये फेक नहीं है फ्रेंड्स। इसी तरह जो है आप लोग बोल रहे थे कोस्ट गार्ड के लिए, मैंने कोस्ट गार्ड का जो वैकेंसी पब्लिश किया था, इंडियन कोस्ट गार्ड का 5 तारीख से आवेदन भी शुरू है। मैंने वीडियो भी डाला था दोनों का, जब नोटिफिकेशन आया था उसका भी, और जब ऑनलाइन शुरू हुआ था उसका भी। तो आप लोगों को पता चल गया फ्रेंड्स, आप जाके मेरे चैनल पर देख सकते हैं। मैं जो है कभी भी फेक वीडियो नहीं लाता हूं, आप लगातार मेरा 200 से 300 वीडियो देख सकते हैं।
अब तक का जो भी मैंने वीडियो डाला है एक्यूरेट डाला है और फैक्ट डाला है, तो आप जाके चेक कर सकते हैं। हालांकि मेरा काम नहीं है आप लोग को बताना, आप खुद जो है इस चीज़ को वेरीफाई कर सकते हैं मेरे चैनल के माध्यम से कि क्या मैंने अब तक जो भी वीडियो डाले हैं सब सही है कि नहीं है। तो जाइए जाकर चेक करिए मेरे चैनल पे जाके, आप जो है इजीली जाके वेरिफिकेशन कर सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे जब आप फिजिकल फिटनेस टेस्ट निकाल लेंगे उसके बाद से जो है आपका अगला टेस्ट होता है वो होता है मेडिकल। देखिए यहाँ पे बताया गया है थर्ड जो होता है मेडिकल, मेडिकल एग्जामिनेशन आपके होंगे थर्ड में। तो ये जानकारी यहाँ पे सारी चीज़ बताई गई है, तो एक बार जो है आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा और ये फॉर्मेशन यहाँ पे आपको एक बार पढ़ना अति आवश्यक है ताकि आपको फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो और आप लोग जो है आसानी से देख सकते हैं। हाइट वगैरह सब चीज़ बताया गया, कैसे आवेदन करना है, हाउ टू अप्लाई। तो 22 जनवरी को जो है इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा 10 बजे से दिन में, और जो है 7 फरवरी 2021 तक जो है शाम को 5 बजे तक लाइव रहेगा। आप जो है वेब पोर्टल, ये ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आप जो आवेदन करेंगे, और मैं जो है एक अलग से भी वीडियो ला दूंगा 22 जनवरी को, ताकि आप लोग फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना कर पाएँ। आपको अच्छे से समझना है इस चीज़ को और उसके बाद से फॉर्म को फिलअप करनी है। चलिए बात करते हैं इसको किस प्रकार से डाउनलोड करनी है। और यहाँ पे पे स्केल भी दिया हुआ है, सैलरी आपकी क्या मिलने वाली है एक्स के लिए, वाई के लिए, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है, आप आसानी से पढ़ सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं किस प्रकार से इसको डाउनलोड करेंगे। तो सबसे पहले आपको गूगल में सर्च करना है। तो गूगल आप ओपन करके यहाँ पे सर्च करना है, सर्च बार में DS helping forever, इस तरह से आप जो है सर्च करेंगे, देख सकते हैं DS helping forever. तो जिसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो यहाँ पे जो है वेबसाइट ओपन हो जाएगा इस चैनल का। इस चैनल का जो है ऑफिशियल वेबसाइट है, स्पेलिंग ध्यान देनी है DS helping forever, और हमेशा जो है डॉट कॉम एक्सटेंशन देखकर ही आपको ओपन करना है वेबसाइट को। ये जो है ओरिजिनली है और इस चैनल का जो है हैंडल किया जाता है। तो ये देख सकते हैं DS helping forever official website यहाँ पे आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जिसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस प्रकार से वेबसाइट खुल जाएगी और यहाँ पे जो है मैंने इसके सारी इन्फॉर्मेशन दे रखा है। आप मेरा Facebook page, Twitter page, YouTube, उसके बाद से इंस्टाग्राम, उसके बाद से टेलीग्राम, टेलीग्राम पे लगभग साढ़े चार हज़ार बच्चे जो है ज्वाइन हैं और वहाँ पे भी आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं वहाँ पे भी पीडीएफ शेयर कर दूंगा। आप नीचे आएंगे थोड़ा सा तो यहाँ पे आपको जो है लाइव अपडेट में आपको दिखाई देगा एक post Indian air force group X and Y trade online form 2021, और साथ ही साथ कलकत्ता हाई कोर्ट में जो है डीओ डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली निकाली गई है। कोस्ट गार्ड नाविक यांत्रिक का भी यहाँ पे मैंने बता रखा है। तो काफ़ी सारी वैकेंसी मैंने यहाँ पे पोस्ट कर रखा है, आप जाके जो है देख सकते हैं। बहुत सारी यहाँ पे मैंने जो कैटेगरी बना रखा है, आप जाके एक एक कैटेगरी को विजिट कर सकते हैं। चलिए हम इसे ओपन करते हैं और दिखाते हैं आपको किस प्रकार से डाउनलोड करनी है ऑफिशियली नोटिफिकेशन को। तो इसको आपको क्लिक करना है। जिसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने जो है एक लाइव यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, आएगा इस तरह से पेज।
देखिए यहाँ पे जो एक लोग ने जो है वोट दे रखा है, आप भी इसको रेटिंग देना चाहते हो दे सकते हैं, हमें जो है मोटिवेशन मिलता है। यहाँ पे मैंने पोस्ट लिख रखा है, ये टेबल ऑफ कंटेंट है, इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि कितना पोस्ट है, क्या है, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, अप्लीकेशन फ़ी क्या है, मतलब सारी इन्फॉर्मेशन, एज लिमिट, सब चीज़ मैंने यहाँ पे दे रखा है। Post wise qualification, job location, उसके बाद से सैलरी, उसके बाद से यहाँ पे रिटर्न का सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, उसके बाद से यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि आपको फॉर्म फिलअप करते वक्त कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है अपलोड करनी है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। उसके बाद से यहाँ पे जो है देख सकते हैं मैंने इंपॉर्टेंट लिंक्स दिए रखा है ऑफिशियली नोटिफिकेशन का। यहाँ पे जाके जो है आप ऑफिशियली नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और अवेलेबल जो होगा 22 जनवरी को जो है लाइव हो जाएगा फॉर्म फिलअप करने का। और यहाँ पे ऑफिशियली वेबसाइट भी मैंने दे रखा है, तो आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे, तो गूगल ड्राइव का जो है एक पेज डाउनलोड हो जाएगा और आप जो है इजीली पढ़ पाएंगे। इसी तरह से फ्रेंड्स आपको जो है डाउनलोड करनी है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो पसंद तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।